हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में कंपेयर करके बताने वाला हूं Samsung Galaxy A54 और Samsung Galaxy A55 के बीच में, क्योंकि ये दोनों ही स्मार्टफोन सैमसंग के ए सीरीज का प्रीमियम स्मार्टफोन रहता है और 2023 का स्मार्टफोन था सैमसंग का A54 और 2024 में सैमसंग लॉन्च करने वाला है अपना A55। तो क्या जो लोग सैमसंग का A54 इस्तेमाल कर रहे हैं उनको क्या अपग्रेड मिलेगा सैमसंग के A55 में और क्या अपग्रेड एक्चुअल में सैमसंग A55 में यहाँ पर करने वाला है, सभी कुछ आप लोगों को इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। चैनल में अगर आप लोग पहली बार आएंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो दोनों फ़ोन में आप लोगों को सेम डिस्प्ले मिलता है, 6.5 इंचेस का 1080p super AMOLED screen है। दोनों फ़ोन में आप लोगों को 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा और दोनों फ़ोन में आप लोगों को 1000 निट्स का यहाँ पर ब्राइटनेस देखने को मिलेगा। तो डिस्प्ले के मामले में सेम है, लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं तो सैमसंग के A55 में आप लोगों को थोड़े कम बेजल्स देखने को मिलेगा, जबकि सैमसंग के A54 में आप लोगों को थोड़े ज़्यादा बेजल्स यहाँ पर देखने को मिलता है। लेकिन प्राइसिंग में भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिफरेंस होगा, ये आगे चल के मैं आप लोगों को वीडियो के एंड में बताऊँगा। तो देखिए, डिस्प्ले लगभग दोनों ही फ़ोन का सेम है। आप लोगों को फ्रंट साइड से, यहाँ तक कि अगर आप लोग बैक साइड से भी देखेंगे तो आप लोगों को पहचाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा कि भाई कौन सा स्मार्टफोन एक्चुअल में ये बंदा इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि दोनों फ़ोन का डिस्प्ले, दोनों फ़ोन का डिज़ाइन, दोनों फ़ोन का बैक पैनल या फिर आप लोग कह सकते हैं कैमरा का लेआउट, ये सभी कुछ आप लोगों को सेम देखने को मिलेगा। बस के कलर्स में, फ़ोन के कलर्स में आप लोगों को थोड़े डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिलेगा। A54 में बताया जा रहा है कि आप लोगों को कूलिंग सिस्टम दिया जाएगा जो कि फ़ोन गर्म होने से बचाएगा। इम्प्रूव स्पीकर यहाँ पर दिया जाएगा A55 में। अब बात करते हैं प्रोसेसिंग पावर की। तो Samsung Galaxy A54 में आप लोगों को पता है कि एक्सिनोस का 1380 मिलता है और यहाँ पर आप लोगों को A55 में एक्सिनोस का 1480 मिलेगा, जो कि 22% फास्ट होगा एक्सिनोस के 1380 से। तो ये रिपोर्ट यहाँ पर निकल के आया है क्योंकि सैमसंग के A55 में एक्सिनोस का 1480 मिलता है, जिसमें आप लोगों को AMD का एक्सक्लिप GPU मिल रहा है, जो कि बेसिकली ग्राफिक के लिए, गेमिंग के लिए ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को इतना बोल सकता हूँ क्योंकि मैं सैमसंग लगभग 10 साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ। सैमसंग ऑन पेपर जो भी दे दे, एक्चुअल में अगर हम लोग बात करेंगे ना तो एक्सिनोस का 1380 और एक्सिनोस का 1480 में ज़्यादा आप लोगों को डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। सिमिलर रहेगा, सभी कुछ ऑलमोस्ट सेम रहेंगे, हल्का फास्ट हो सकता है, लेकिन अगर आप लोग ओवर the time लंबे समय तक इस्तेमाल करेंगे तो कहीं ना कहीं आप लोगों को लेग, हीटनेस ये सब महसूस यहाँ पर होगा ही। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैं A54 जैसे स्मार्टफोन में आप लोगों को बैटरी ड्रेन ड्रेन इशू देखने को मिलता है, हीटिंग इशू देखने को मिलता है, तो आप लोग A55 में भी ये चीज़ें एक्सेप्ट कर सकते हैं। अगर आप लोगों का मेन पर्पस गेमिंग है तो मैं तो आप लोगों को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप लोग सैमसंग का A55 भी लें या फिर A30 A54 भी लें, क्योंकि गेमिंग के लिए दोनों ही स्मार्टफोन नहीं है।
और सैमसंग गेमिंग के लिए टारगेट भी नहीं करता है, क्योंकि फ़ोन सैमसंग के गेमिंग के लिए बना ही नहीं है। अगर आप हैवी मल्टीटास्किंग भी करेंगे ना तो मेरे ख्याल से ये दोनों ही फ़ोन आप लोगों के लिए नहीं है, क्योंकि मैं खुद हैवी मल्टीटास्किंग करता हूँ और मुझे दोनों ही फ़ोन में उतना पसंद नहीं आता है, क्योंकि हीट भी होगा, लेग भी होगा और कभी-कभी बीच में स्विच ऑफ भी हो जाता है। तो ये मेरा एक्सपीरियंस है सैमसंग के A54 के साथ, इसलिए मैं आप लोगों को ऑनेस्टली बता रहा हूँ। क्योंकि अगर आपको <coughs> क्योंकि अगर आप लोगों को ज़्यादा हैवी गेमिंग करना है, ज़्यादा हैवी मल्टीटास्किंग करना है, तो आप लोगों के लिए वन प्लस का ट्वेल्व आर ज़्यादा बेहतर रहेगा मेरे ओपिनियन। देखिए दोनों ही फ़ोन में आपको सेम कैमरा स्पेस मिलता है, 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा का सेटअप दोनों ही फ़ोन में सेम ही है, सेम सेल्फी कैमरा मिलेगा। तो आप लोग कैमरा से दोनों ही फ़ोन में परफेक्ट मिलता है, कैमरा में कोई भी फ़ोन लीजिए आपको बेहतर ही रिजल्ट यहाँ पर प्रोवाइड करेगा। दोनों ही फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिलता है और आप लोगों को 25 वाट का चार्जर दोनों ही फ़ोन में मिलता है। तो ये एक शॉकिंग वाली बात है, क्योंकि हम लोग उम्मीद कर रहे थे कि एटलीस्ट A55 में हमें 45 वाट का सपोर्टेड दे, लेकिन सैमसंग आप लोगों को 25 वाट का ही सपोर्टेड देगा। तो ये मेरे ख्याल से बहुत बड़ा डाउनग्रेड है और डेफिनेटली बहुत सारे लोगों को ये चीज़ यहाँ पर पसंद नहीं आएगा। एंड्रॉयड का 14 अभी फ़िलहाल दोनों ही फ़ोन में है, लेकिन सैमसंग का A54 में एंड्रॉयड 17 तक अपडेट मिलेगा, जबकि A55 में आप लोगों को एंड्रॉयड 18 तक का अपडेट मिलेगा। तो मेरे ख्याल से दोनों ही फ़ोन में उतना दिक्कत अपडेट को लेके नहीं आएगा। दोनों ही फ़ोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, तो ओवरऑल सभी कुछ आप लोगों को परफेक्टली मिलेगा। बात करते हैं एक्चुअल इंप्रूवमेंट की, तो अगर आप लोग side by side A54 और A55 को रखेंगे तो आप लोगों को बस कुछ माइनर चेंजेस देखने को मिलेगा, जिस तरह से प्रोसेसर में ही चेंजेस हुआ है और हल्का आपको बेजल्स यहाँ पर कम देखने को मिलेगा A55 में। इसके अलावा अगर आप लोग देखेंगे तो कोई भी चेंजेस आप लोगों को A54 और A55 में नहीं मिलेगा। और बात करते हैं प्राइसिंग की, तो A54 अभी आप लोगों को लगभग पैंतीस से लेकर छत्तीस हज़ार रुपये से मिलता है, लेकिन A55 आप लोगों को बयालीस से लेकर पैंतालीस हज़ार रुपये इसमें देखने को मिलेगा। तो प्राइसिंग बहुत ज़्यादा है। अगर आज के टाइम में आप A54 लेना चाहते हैं तो A54 ले लीजिए, A55 में उतना आप लोगों का अपग्रेड नहीं मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ अगर आप लोग चैनल में पहली बार आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.